हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो नीट यूजी स्टूडेंट्स के लिए इम्पोर्टेंट रहने वाली है, जो भी स्टूडेंट्स नीट यूजी 2023 की प्रिपरेशन कर रहे हैं। तो गाइज ये आप सभी को पता है नीट यूजी 2022 काउंसलिंग जो प्रोसेस है ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। अब जिन स्टूडेंट्स का नहीं हुआ या जिन स्टूडेंट्स को प्राइवेट कॉलेज मिला है, अच्छा कॉलेज नहीं मिला या फिर मैनेजमेंट कोटा की सीट्स मिली है, उनके लिए अब टाइम है नीट यूजी 2023 की तैयारी कर ले जाए, क्योंकि एग्जाम डेट है वो फाइनली एनटीए के थ्रू डिक्लेयर कर दी गई है। नीट यूजी 2023 का एग्जाम 7 मई को आपका होने जा रहा है। अब एग्जाम होने से पहले जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपको फिल करना है, किस तरीके से फिल करना है, कब से फिल करना है, क्या लास्ट डेट है, ये पूरी इन्फॉर्मेशन आज मैं आपको इस वीडियो में देने वाली हूँ। तो गाइस सबसे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको नीट यूजी से रिलेटेड की हर टाइप के इन्फॉर्मेशन, चाहे वो ऑफिशियल नोटिस से रिलेटेड हो, application form, result, cut off, counselling, हर टाइप के इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम आपको इस चैनल के थ्रू प्रोवाइड करवाई जाएगी। अब देखिए गाइज, अगर हम देखें 2023 की जो एग्जाम डेट है फाइनली डिक्लेयर कर दी गई है, ऑफिशियल नोटिस जो है डाल दिया गया है ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो सेवन्थ मई को अनाउंसमेंट हुई है कि सेवन्थ मई को नीट यूजी का एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा, जबकि अगर हम 2022 की बात करें तो सेवनटीन्थ जुलाई को था, और अगर हम बात करें 2021 की तो एग्ज़ाम जो था काफ़ी डिले हो गया था, सितंबर में एग्ज़ाम हुआ था अप्रोक्स 23 या सेवनटीन सितंबर, ठीक है। तो गाइस 2023 का एग्ज़ाम और भी जल्दी आपका कंडक्ट होने वाला है, आपके पास ज़्यादा टाइम नहीं है, ओनली फाइव मंथ्स है, फाइव मंथ्स भी गाइस कंप्लीट नहीं है, फोर मंथ्स आपके पास है। तो एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कीजिएगा, क्योंकि कट ऑफ जो है नीट यूजी 2023 की काफ़ी हाई जाने वाली है। 21, 22 और 22 तक आप देख चुके हैं क्या कट ऑफ रही है। अगर आपको अब तक कट ऑफ क्लियर नहीं है कि कितनी कितनी कट ऑफ गई थी, तो हर स्टेट की कट ऑफ जो है, ऑल इंडिया कोटा की कट ऑफ मैंने अपने चैनल पर डाली हुई है, वहाँ से आप देख सकते हैं। तो नीट यूजी 2023 का जो एग्ज़ाम है वो सेवन्थ मई को होगा, और जो एप्लीकेशन फॉर्म है गाइज वो अभी आपके भरे जाने हैं। तो कब से आप अप्लाई कर पाएंगे देखिए। तो गाइस ये मैंने न्यूज़पेपर ओपन कर दिया है। 2022 का जो एग्ज़ाम था 17 जुलाई को हुआ था, ये आप सभी को पता है। 18.72 लाख स्टूडेंट्स ने आवेदन किया था, लेकिन अब की बार 2023 में माना जा रहा है कि 20 लाख के करीब जो स्टूडेंट्स हैं अप्लाई करेंगे, क्योंकि mbbs करके जो स्टूडेंट्स हैं डॉक्टर बनना चाहते हैं। तो देश के प्रतिष्ठित मेडिकल कॉलेज में mbbs, BDS, आयुष जैसे कोर्सों में दाखिला लेने के लिए प्रतिवर्ष लाखों अभ्यर्थी नीट यूजी में भाग लेते हैं। वर्ष 2022 में 17 जुलाई, जुलाई को आयोजित हुई नीट यूजी परीक्षा के लिए देश भर से 18.72 लाख उम्मीदवारों ने आवेदन किया था। इस वर्ष भी नीट के लिए 20 लाख के करीब आवेदन आ सकते हैं। एनटीए परीक्षा कैलेंडर के अनुसार नीट यूजी परीक्षा 7 मई को निर्धारित की गई है। अगर आप भी नीट परीक्षा क्वालिफाई करके mbbs या बीडीएस जैसे कोर्सेज में दाखिला लेकर डॉक्टर बनना चाहते हैं तो सफलता के लिए नीट यूजी का जो कट ऑफ है वो आपको ज़रूर देख लेना है। सिलेबस पैटर्न जो है वो क्या रहेगा, तो नीट परीक्षा भौतिक विज्ञान, रसायन विज्ञान, जीव विज्ञान के आधार पर आयोजित की जाती है, जिसमें कक्षा इलेवेंथ और ट्वेल्थ दोनों से प्रश्न पूछे जाते हैं। नीट परीक्षा में 200 क्वेश्चन पूछे जाते हैं, जिसमें 180 के जवाब देने जरूरी होते हैं। उम्मीदवारों को इन 180 सवालों को हल करने के लिए 3 घंटे 20 मिनट का समय दिया जाता है। एनटीए हिंदी, इंग्लिश समेत 13 भाषाओं में इस परीक्षा का आयोजन कराता है। परीक्षाओं में नेगेटिव मार्किंग होती है। हर गलत उत्तर के लिए एक अंक काट लिया जाता है। तो क्या-क्या जो है, जैसे फिजिक्स होगी उसके अंदर ए सेक्शन में 35 क्वेश्चंस रहेंगे, बी सेक्शन में 10 क्वेश्चन रहेंगे, टोटल 45 क्वेश्चन होंगे और 180 मार्क्स का रहेगा। केमिस्ट्री की अगर हम बात करें तो सेक्शन ए में 35, सेक्शन बी में टेन, 10 क्वेश्चंस रहेंगे, टोटल 45 क्वेश्चन रहेंगे और ये भी 180 मार्क्स का आपका रहने वाला है। बायो की अगर बात करें तो सेम पोर्शन बायो का रहेगा। अगर बॉटनी की बात करें वनस्पति विज्ञान की तो सेम जो है वनस्पति विज्ञान में रहने वाला है 180। आप बायो के अंदर बोल सकते हैं, मतलब बायो के अंदर आपका 360 मार्क्स का पूरा टोटल वेटेज रहेगा। ठीक है, देश में कुल मेडिकल कॉलेज और डेंटल कॉलेज कितने हैं, तो मेडिकल कॉलेज जो है 532 है और डेंटल 313 है। ठीक है, 88 फीसद रह सकती है नीट कट ऑफ है। तो नीट की कट ऑफ अब जो अनुमान लगाया जा रहा है इस वर्ष सामान्य कैटेगरी में कैटेगरी में नीट कट ऑफ 88 फीसद से ऊपर रह सकती है, यानी 720 में से 635 अंक लाने वाले छात्रों को आसानी होगी। छात्र अगर राज्य कोटे की सीटों पर फोकस करेंगे तो वहां कम अंकों पर भी दाखिला संभव है। जैसे राज्य कोटे के लिए छात्र के 520 से 630 अंक लाता है तो उसे कॉलेज में दाखिला मिल जाता है। तो गाइस जो ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म होगा नीट यूजी 2023 का, वो भी बहुत जल्द अनाउंस होने वाला है। जैसे ही अनाउंसमेंट होगी एप्लीकेशन फॉर्म की स्टार्टिंग की और लास्ट डेट की, तो आपको इस चैनल के थ्रू इन्फॉर्म कर दिया जाएगा जाएगा। इसलिए अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि हर छोटी से छोटी और बड़ी से बड़ी इन्फॉर्मेशन टाइम टू टाइम आपको मिलती रहे। तो गाइस जल्द ही मिलते हैं नेक्स्ट न्यू अपडेट के साथ, तब तक के लिए थैंक यू.